रादे रादे फ्रेंड देखिए मैंने बना इन्हें आलू गोबी मटर की सब्जी और आज मैं आलू गोबी मटर की सब्जी की रेसिपी आपके साथ सेयर कर रही हूं और आप इस तरह से एक बार जरूर आलू और पत्ता गोबी मटर की सब्जी बना कर खा कर देखिए चलिए इस देल को गरम कर लिया, यह डाल दीया चुटकी वर हीम, ओर देखिए, यह मैंने लहसुन और अद्रक को दाई कूट लिया है, आप चाएं तो पेश्ट भी बना सकते इसे सब्जी में बहुत अच्छा फ्लेवर आता है थोड़ी तब भून लाएंगे हमें देखिए सब्टा वोगी मतर आनू की सब्जी आप उस तरह से बना कर देखिए बहुत ही यम्मी सब्जी बनेगी देखिए मतर को डाल दिया है हमें देखिए और अब इसमें धीरे-धीरे मसाले डाल दाएंगे देखिए यह हल्डी पुता हुआ धनिया और यह लाल मिच लाल मिच आप अपनी स्वाब के अनुसा रखिए मतर को थोड़ी देल तब भून लेंगे इस तरह से लेके फेंड हम सब्सक्राइब नमक दाल देते हैं आप नमक अपने स्वाब के अनुसार डालें देखिए यह कटी हुई मिर्च डाल देते हैं इसमें मिर्च को भी अब हम उसमें डाने पत्ता वोगी देखिए मैंने पत्ता वोगी को अच्छी तरह से दोवकर बारिक काट लिया है और पत्ता वोगी को डाल कर थोड़ी देखिए पत्ता वोगी को डाल कर थोड़ी देखिए पत्ता वोगी की सब्जी मेरी फेवरेट है आपकी भी हो फेवरेट शायद तो आप इस तरह से उसे जरू बना कर खाएं डिफ्रेंट डिफ्रेंट सारीके से सब्जी बना कर खाएं देखिए फ्रेंड मैंने इस सब्जी में बिल्कुल भी पानी एड नहीं दिया है और देखिए पत्ता हो भी ने कितना सारा पानी छोड़ दिया है इसलिए मेस में कुए बीडियम प्लेम पर भूनूँगी देखिए इस तरह से सब्जी को हम बना लेंगे और हरी सब्जियों में बहुत पानी होता है सब्जी ने देखिए खुद से ही इतना पानी छोड़ दिया है कि मुझे इसमें पानी डालने की कोई जरूरत नहीं है और गैस को मीडियम फ्लेम पे करके मैं सब्जी को ढखकर पका चलिए फ्रेंड सब्जी को खोल कर देखते हैं सब्जी में हमें कोई पानी डाला है अलू दबा कर देखते हैं आलू भी हो गए है और अब हम इसमें डालेंगे यह राधनी है सब्जी को खोल कर देखते हैं यह देखिए सब्जी बन गई है आलू को दबा करते देख लेते हैं आलू भी हमारे अच्छी तरह से गल गया है और आप एक बार इस तरह से जरूर सब्जी को बना कर खाकर देखिए बहुती यम्मी यम्मी सब्जी बनती है यह देखिए आप डिट्रेंट तरीगे से सब्जी को बना कर देखिए और अगर आपको मेरी सब्जी पसंद आई हो और अगर आपको मेरा वीडियो पसंद आया हूँ तो मेरे चैनल को प्लीज लाइक से हैं सब्सक्राइब कीजिए थैंकी